नमस्कार, मैं आयुर्वेदाचार्य पंकज कुमार, जहां अक्सर बात करता हूं Real Ayurved के बारे में। आज हम Real Ayurved के संदर्भ में एक पौधा दिखाना चाहते हैं। ये जो देख रहे हैं बहुतायत मात्रा में यहाँ पे उपस्थित है और ये जो पौधा है ये बेशरम है, इसको बेहाया भी बोलते हैं और इसको थेथर भी बोलते हैं। थेथर, बेहाया, बेशरम शब्दों के उच्चारण से आपको ये प्रतीत हो रहा होगा कि ये शर्म भी नहीं करती है, ये बेहाया है, चाहे इस पर कितनी भी चोट दिया जाए तो कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाले हैं। थेथर है, कहते हैं कि कुछ भी कर दो, कितने भी कुचल दो, तो ये अपने परिस्थिति में विकट से विकट परिस्थिति में उग जाती है, बढ़ जाती है। और अक्सर देखा गया है कि ये तालाबों में और दलदली स्थानों में सभी जगह उगाती हैं। एक छोटा सा एक टुकड़ा भी अगर कहीं आप फेंक दें तो फिर अपना ही परिवार को बढ़ा लेती है। तो ये बेशरम, जिसके फूल को भी आप देख सकते हैं, इसमें आपको थोड़ी गुलाबी और सफ़ेद लिए हुए जो फूल है आप देख सकते हैं, इसकी पत्तियां को देख सकते हैं आप। और सबसे बड़ी बात है कि इसमें कुछ ऐसे गुण पाए जाते हैं शायद बहुत सारे पौधों में नहीं पाए जाते होंगे। सबसे पहले बात करो तो ये फंगस को मारने में मास्टर है, बहुत तेज़ी से मारती है। एंटीसेप्टिक भी है, एंटीबैक्टीरियल भी ये है। जख्मों में इसका बहुत ज़्यादा प्रयोग है। अगर आपको जख्म है तो बस इसके पत्ते को कुचल लें और थोड़ी सी हल्की गर्म करके उस पत्ते का रस अगर आप लगाते हैं जख्मों में तो कैसा भी जख्म होगा जो नहीं सूख रहा होगा वो सूख जाएगी। इसके बाद अगर आपको चोट लग गई हो, कहीं मोच आ गई हो, तो इसके पत्तियों को, खास करके इसके पत्तियों को क्या करें कि थोड़ा सा पत्ती ले, इसको कूट के पेस्ट बना ले और थोड़ी सी हल्दी के साथ मिक्स करके अगर आप चोट के स्थान पे लगा देते हैं तो आपके चोट में बहुत ही फ़ायदा करता है, आपके दर्दों को खींच लेता है। है तो बेशरम, लेकिन आपके दर्द को खींच लेती है, इतना इफ़ेक्टिव है। अगर आपके हेयर फॉल हो रहे हैं और आपको डैंड्रफ है, तमाम ऐसी समस्या है, तो जो इसके फूल देख रहे हैं, इसके अगर फूलों का इस्तेमाल अगर आप करते हैं, पेस्ट बना के लगाते हैं, तो नो डाउट आपके जो भी इन्फेक्शंस होंगे आपके हेयर में तो वो ठीक हो जाते हैं और बाल की ग्रोथ भी बढ़ती है। जैसे इसकी ग्रोथ बढ़ती है उसी प्रकार से हेयर का ग्रोथ बढ़, बढ़ जाती है। अगर आपको एक्जिमा है, कोई ऐसे चर्म रोग है, उसमें इसके दूध लगा सकते हैं। आप देख सकते हैं, इसको हम तोड़ेंगे तो इससे दूध निकलती है, दूध। तो इसके दूध का इस्तेमाल आप कर सकते हैं, तो ये भी बहुत ही इफ़ेक्टिव होता है, है ना।
इसके बाद अगर किसी भी व्यक्ति को शर्म लगता है, किसी से बात करने में शर्म लगता है, हमेशा परेशान रहते हैं, तो एक हम योग बताते हैं, उसको कर लीजिएगा। शनिवार के दिन आपको क्या करना है कि थोड़ा सा इसमें चावल इसके भाई कहीं भी रोड पे डाल देनी है और थोड़ी सी पानी गिरानी है और अभ्यंतित करके इनको बोलना है कि आपकी ज़रूरत है, हम लोगों के पास आँख नहीं मिला पाते हैं, लोगों का सामना नहीं कर पाते हैं, तो आप मेरे साथ रहेंगे तो रियल में मेरा काम सफल होगा। और उस रूट को लेकर के आ जाइए, छोटा सा एक रूट रख लीजिए अपने पास, देखिएगा आपको शर्म चली जाएगी, आपको शर्म नहीं होगा। सोचिए प्राकृतिक ने कैसा कैसा चीज़ को बनाया है। अब बहुत ऐसे आदमी होते हैं जो शर्मिला होते हैं, सभी से वो लजालू होते हैं, तो अगर आप इसके रूट को रखते हैं तो आपकी लाज शर्म हट जाती है। बेहाया इसका इसीलिए नाम है बेशरम, तो आपको भी बेशरम और बेहाया बनाएगा, लेकिन वो एक मेडिसिन के तौर पे है, वो नेचर के ख़िलाफ़ नहीं है। यानी आप जो शर्म होता है, हद से ज़्यादा आप शर्मिला हैं, हद से ज़्यादा किसी का सामना नहीं कर सकते हैं, अपनी आवाज़ नहीं उठा सकते हैं, तो वहाँ पे आपको ये हेल्प करती है। तो सोचिए कि ये सभी जगह पाने पाए जाने वाले औषधि कितने काम के होती हैं, कितने कारगर होते हैं, तो हमें ज़रूर प्रयोग करना चाहिए, क्योंकि देखते हैं कि इसमें जीवनी शक्ति कितनी है। जीवनी शक्ति का अंदाज़ा इससे लगा सकते हैं कि विकट से विकट परिस्थिति में ये उग जाती है, तो इससे बड़ा क्या है, कठिन से कठिन परिश्रम में उग जाती है। तो अगर आप इसके जड़ को रखते हैं तो आपको भी विकट से विकट परिस्थिति में लड़ने की क्षमता हो जाएगी, ताकत हो जाएगी। तो इसके रूट को सिद्ध करके ज़रूर रख लेना चाहिए, जैसे मैंने बताया हूँ। सो thank you. मैं फिर दूसरे वीडियो के साथ, दूसरे पौधे के साथ मिलूँगा Real Ayurved के संदर्भ को लेकर के, ताकि मैं चाहता हूँ कि हमारे भारतीय पद्धति बढ़े और लोग इसका लाभ उठाएं और अपने असाध्य से साध और साध्य से साध और कष्ट साध्य जैसे बीमारियों से वो निकल जाएं, वो स्वस्थ हो जाएं। यही मेरे कामना है भगवान धन्वंतरी से। Thank you.